Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं Nifty 50 prediction for Monday, यानी कि आने वाला मंडे हमारा कैसा रह सकता है। आप लोगों को पता ही है कि 2000 का नोट बंद करने की बात आ चुकी है एंड इसका इम्पैक्ट मंडे को पड़ेगा या नहीं वो तो हम देखेंगे, because मुझे लगता है कि इसका इम्पैक्ट सडन में थोड़ा सा पड़ना चाहिए। ऑलरेडी मार्केट हमारे नीचे की तरफ आ रहे हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये डेली चार्ट है। हमारा मार्केट तीन दिन पहले अगर हम बात करें तो 80,450 के आसपास था एंड इसने जो लो बनाया है वो बनाया 18,050 के आसपास। यानी कि आप खुद देख सकते हो कि मार्केट का सेंटिमेंट पॉजिटिव नहीं है और उसमें एक ऐसी न्यूज़ आना ये बिल्कुल पैनिक क्रिएट करके देगा एंड मंडे को इसका इम्पैक्ट आपको मार्केट पर भी दिख सकता है, या फिर आने वाले वीक की बात करें। सो, सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि एज सच अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है ऑन अ डेली बेसिस। इसमें हम वीकली भी बात करेंगे। इसमें मैं पाँच मिनट के चार्ट पे आपको बताऊंगा लेवल्स की मंडे के लिए कौन से लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो आप इतनी सारी लाइंस देख रहे हैं भाई, ये मेरी मेहनत है जो मैं एवरी डे आप लोगों के लिए लेके आता हूँ वीडियो। उसमें आपको पाँच मिनट के चार्टों पर जो मैं बताता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर बन रहे हैं, क्या बन रहे हैं लाइव मार्केट में, जब मैं टेलीग्राम को आपको चार्ट शेयर करता हूँ, ये वो मेहनत है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो एक तो बोलूँगा आप पूरा वीडियो देखिए तो आपको सब कुछ समझ में आएगा। प्लस टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जिधर आप इंट्राडे अगर करते हैं तो आपको चार्ट्स वगैरह या फिर लेवल्स वगैरह मैं उधर प्रोवाइड करता हूं एंड उधर से ट्रेड बनने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तो भैया हमारा मार्केट ने एज एक्सपेक्टेड अपने एक रेजिस्टेंस लेवल से घूमा, जो कि सब because अगर ये 18,450 50 निकाल देता तो इसके बाद सीधा उसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो 700 के आसपास है, लेकिन हम पहले ही घूम गए। सो ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। प्लस अगर आप देखेंगे तो लास्ट फोर डेज़ की कैंडल में से पिछले तीन दिन का कैंडल अगर आप देखेंगे 16 मई, 17 मई और 18 मई, बहुत बड़ी बड़ी कैंडल बनाई है और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। उससे पहले अगर आप देखोगे तो मार्केट बड़ी कैंडल बना रहा था ऊपर जाने के लिए, then छोटी छोटी होती चली गई होती चली गई और उसके बाद ड्रॉप आया। उससे पहले जब मार्केट एक और बार रुका था, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 17 अप्रैल के आसपास मार्केट ने बड़ी कैंडल बनाया, बड़ी then छोटी छोटी होता चला गया, यानी कि वहाँ पर मार्केट को सपोर्ट मिल रहा था। एंड ऐसा अगर हम यहाँ पर नोटिस करें तो पिछले तीन दिन में आपको एक चीज़ नोटिसेबल होगी कि मार्केट ने 18,100 के आसपास सपोर्ट लिया, अगेन मार्केट ने 18,100 या बोला जाए 18,080 के आसपास सपोर्ट लिया, then again market ने 18,050 60 के आसपास सपोर्ट लिया, यानी कि यहाँ पर जो सपोर्ट है वो बहुत ही अच्छा है। एंड अगर आप क्लोजिंग देखोगे पिछले तीन दिनों की तो वो 18,100 के ऊपर ही हुई है। तो जब तक हमारी क्लोजिंग, डेली की बात कर रहा हूँ मैं, वो अगर नीचे क्लोज नहीं करता है 18,000 के 100 के, तब तक टेंशन की बात नहीं है। पहले इसको क्लोज करना पड़ेगा 18,100 के नीचे। एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा स्क्रीनशॉट लेता हूँ तो आपको बेहतर तरीके से समझा पाऊंगा।
देखिए ये लेवल कौन सा है, इस पे आप ध्यान दीजिए। यहाँ पर मार्केट क्यों रुक रहा है, यहाँ पर मैंने क्यों सपोर्ट रेजिस्टेंस बना रखे हैं। अगर आप इस यहाँ नोटिस करेंगे ये लेवल और ये लेवल क्या सेम नहीं है? क्या यहाँ पर जब मार्केट ऊपर जा रहा था यहाँ पर मार्केट रुका नहीं था, देन अगेन मार्केट ऊपर गया, देन अगेन यहाँ पर रुका, उसके बाद वापस मार्केट ऊपर की तरफ चला। तो ये जो लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल लेवल है। अगर ये टूटेगा तो फिर पैनिक क्रिएट हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखना, जो कि ऑब्वियसली 18,050 एंड 18,000 का लेवल निकल के आता है। तो ये तो हो गया डेली के चार्ट के ऊपर। हम ज़्यादा निगेटिव नहीं है, निगेटिव हम तब जाएंगे जब हम 18,000 के नीचे या फिर 18,050 के नीचे या फिर 18,100 के नीचे डेली चार्ट क्लोज कर देते हैं। अभी मैं आपको वीकली चार्ट दिखाऊंगा। अच्छा, इस वीडियो में मैं आपको दो स्टॉक्स के बारे में भी बात करूंगा जो काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट लेवल पर हैं और शायद आपके लिए वो थोड़े लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, जैसा मुझे लगता है, तो आप उसमें इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। तो अगर आप पिछले दो वीक या तीन वीक की बात करेंगे तो इस वीक वीक में आप देखोगे कि जो क्लोजिंग या फिर जो एंडिंग हुई है वो पिछले वीक की जो कैंडल बनी थी उसके लगभग हाफ के आसपास है, यानी कि ठीक ठाक है। अभी कोई प्रॉब्लम एज सच नहीं देखने को मिल रही है मार्केट के अंदर। अब मार्केट में तेज़ी कब आएगी? मार्केट में तेज़ी आएगी जब भैया ये अपना 18,350 के ऊपर क्लोजिंग करेगा वीक। नीचे की तरफ कब दिक्कत आएगी? जब 18,000 के नीचे या फिर 18,050 जो मैंने आपको बता दिया सेम लेवल है। अब हम बात करेंगे पाँच मिनट के चार्ट पे कि मंडे को आपको कहाँ पर ट्रेड्स मिल सकती हैं, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है। आपको ये भी बताऊंगा, आप जाके कल की वीडियो देख सकते हो जिसमें मैंने सिर्फ पाँच मिनट के चार्ट के ऊपर ही डिस्कशन किया है, तो और बेहतर तरीके से आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो भैया ये दिख रहा है हमारा पिछले दो दिन का चार्ट। ये जो आपको ब्लू ब्लू लाइन दिख रही है ये मेरे सपोर्ट है, नीचे ब्लैक लाइन ये अपने रेजिस्टेंस है, ऊपर एक और लाइन है वो भी एक हमारा रेजिस्टेंस लेवल है। तो भैया एक चीज़ और बताऊंगा आप लोगों को कि मैं जो टेलीग्राम पर ट्रेड्स प्रोवाइड करता हूँ ना, तो वो लाइव रहती हैं उसी टाइम, तो आपको वहाँ पर एक्टिव रहना पड़ेगा अगर मार्केट में आप हो। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमने लास्ट दिन ट्रेड दिया था, ये डब्लू पैटर्न पे हमने ट्रेड दिया था, देन यहाँ पर हमने ट्रेड दिया था, देन ये लेवल जब निकला था ये ट्रेड दिया था, मॉर्निंग टाइम में यहाँ पे ट्रेड दिया था। तो काफ़ी सारे ट्रेड मिलते हैं, आप उधर एक्टिव रहिए तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा। अब बात कर लेते हैं 18,200 पे हमारा मार्केट रुका है। अच्छी बात है कि 18,000 के टू दो सौ के ऊपर हमने क्लोजिंग दी है, लेकिन अब मंडे के दिन अगर ये जो 2000 नोट की जो बंद करने की बात आ रही है, अगर इसका पैनिक होता है तो भैया हम गैप डाउन ओपन होने वाले हैं। इस चीज़ का आप लोग ख्याल रखिए, ठीक है। अगर हम गैप डाउन गैप अप कुछ भी होते हैं तो हमारे जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं मैं वो आपको बता देता हूँ। नीचे की साइड हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है 18,160। अगर हम इसको निकालते हैं 160 150 को, तो अगेन हम किस लेवल तक जा सकते हैं इंट्राडे के लेवल्स पे वो मैं बता देता हूँ। वो हम जाएंगे फिर ये वाला जो रेंज है ना 18,120 से लेके 18,110, हम इस रेंज में वापस से जाएंगे। अगर हम इसको तोड़ते हैं इसको, तो हम यहाँ वापस जाएंगे। यहाँ पर अच्छा सपोर्ट देखने को मिला है, काफ़ी बार सपोर्ट देखने को मिला है पिछले, और अगर पीछे जाओगे तो वहाँ पर भी आपको सपोर्ट देखने को मिला है। अगर हम ऊपर जाते हैं, देखिए अगर हम इसके भी नीचे निकल गए 18,100 के, तो अगेन आपका जो मेन सपोर्ट है वो 18,160 है, जहाँ पर हमने फ्राइडे को भी सपोर्ट लिया है और यहाँ पर एक बड़ी ट्रेड बनी थी हमारी, जो हमने टेलीग्राम पर शेयर भी किया था। ऊपर की बात करें तो हमारा मार्केट 18,200। अब अगर आपको ट्रेड लेनी है तो आपको 18,220 के ऊपर लेनी है। ऊपर भी काफ़ी सारे रेजिस्टेंस है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो छोटे-छोटे 10, 15, 20 ऐसे पॉइंट बनाओ और मार्केट से एग्जिट लो, ये कर सकते हो आप लोग, ठीक है। ऊपर की बात करें 18,235 से 40, then 18,250 and then 18,275, या फिर बोला जाए ये जो हमारा हाई बना था 18,300 के आसपास, ये अपने लेवल्स रहने वाले हैं मंडे के लिए। आइदर हम 50-60 पॉइंट यहाँ पर खोलते हैं तो 18,120, 130 के आसपास खोलेंगे। Then आपको क्या करना है, then आपको देखना है क्या मार्केट यहाँ सपोर्ट ले रहा है। अगर सपोर्ट लेगा तो वापस यहाँ पर बाइंग बनेगी सी में, अगर सपोर्ट नहीं लेगा तो पीई में ट्रेड बना लेना। ये हो गया हमारा गैप अप का प्लान। अगर हम ऊपर गैप अप, गैप अप होते हैं तो प्लान करना गैप फिलिंग के लिए, because मैंने यहाँ पर भी आपको गैप फिलिंग के लिए बोला था, मैंने यहाँ पर भी आपको गैप फिलिंग के लिए बोला था, तो मैं वापस से बोलूँगा कि अगर गैप क्रिएट होता है तो गैप फिलिंग, फिलिंग के बारे में ज़्यादा सोचिए, बजाय ये सोच के कि मार्केट ऊपर चलता चला जाएगा, because ऊपर चलता चला जाएगा तो उसको 1 2 3, 3 से 4 रेजिस्टेंस है जो फेस करने पड़ेंगे। तो ये हो गया हमारा प्लान मंडे के लिए। बाकी आप टेलीग्राम पर आओगे तो मैं मंडे को वापस से मॉर्निंग टाइम में लेवल शेयर करता हूँ, तो वो आप वहाँ पर पढ़ लेना। अब हम बात करेंगे जल्दी से दो ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो आप ले सकते हो अच्छे खासे डिस्काउंट पे हैं, कितने डिस्काउंट पे उसकी हम बात कर लेते हैं। तो पहला स्टॉक है हमारा 2081 के आसपास, और हम इसको वीकली में जाके देखेंगे क्योंकि भैया हम इसको 2 दिन के लिए नहीं खरीद रहे हैं, एटलीस्ट 3 4 5 महीने के लिए बाय करना चाहते हैं। इसको मैंने काफ़ी बार डिस्कशन किया है। कैम्स हमारा स्टॉक है, आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी अपने सपोर्ट के ऊपर टिका हुआ है, काफ़ी टाइम हो गया इसको इस सपोर्ट से बाउंस लिया है इसने काफ़ी बार। जैसा कि अगर आप देखोगे ऊपर से एक ट्रेंड लाइन भी आ रही है एंड वो नैरो होती हुई चली जा रही है। तो अब इसका जो फाइनल सीन जो बनता है वो बनता है या तो इसको तोड़ के ऊपर की तरफ चला जाए या फिर इसको तोड़ के नीचे की तरफ चला जाए। लेकिन आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी इसलिए क्योंकि इस रेंज से काफ़ी बार इसको आप देख सकते हैं उठा भी है, लेकिन अगर आप यहाँ फिर अगेन नोटिस करना चाहेंगे तो भैया ये भी देख सकते हो हेड एंड शोल्डर पैटर्न है तो इसको ब्रेक भी कर सकता है। देखो रिस्क रहेगा, लेकिन मैं कभी भी ये नहीं बोलता कि आप 100% यहाँ पर इन्वेस्ट कर दो, मैं बोलूँगा आप 50% यहाँ इन्वेस्ट करो। अगर ये ट्रेंड लाइन ऊपर का टूटता है तो फिर आप इसमें धीरे धीरे करके इन्वेस्ट और कर दो, क्योंकि आप देख सकते हो इसका ऑल टाइम हाई कहाँ पर हमारा 3800 और अभी आपको मिल रहा है 2081 पे। अभी कितना परसेंट बनता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। हाँ, लेकिन अगर ये लेवल भी निकल जाता है तो नेक्स्ट आपकी बाइंग जो बनेगी वो बनेगी 1800 पे, ठीक है। इस चीज़ का आप लोग को ध्यान रखना है कि यहाँ पर पचास परसेंट, उसके बाद यहाँ पर बीस परसेंट, ये आपका बन जाता है सत्तर परसेंट। और अगर इसके नीचे जाता है, वैसे उम्मीद नहीं है उसके नीचे भी जाएगा, लेकिन अगर जाता है तो फिर अपना अल्टीमेट पंद्रह सौ के आसपास फाइनल आप यहाँ पर अपना कर सकते हो। जो आपका एवरेज होगा वो सत्रह सौ अठारह सौ के आसपास हो जाएगा। अब बात करें कि कितना परसेंट रिटर्न है। देखिए पहले तो हम बात कर लेते हैं कि कितना परसेंट ये नीचे आ चुका है। हम यहाँ से ही जोड़ेंगे, अगर यहाँ से आप देखोगे तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट डाउन है, ठीक है। Eighty percent is a big thing and company as such as कुछ ख़राब नहीं है, ये भी मैं बोलना चाहूँगा। जिस लेवल पर अभी है, अगर आप नोटिस करोगे दो हज़ार के लेवल पे है, तो यहाँ से भी भैया वही सेम आपको सत्रह, बट आप इसके लिए मत जाना कि आप ऑल टाइम हाई पे इसमें निकलना चाहते हो। No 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 no, अगर आप यहाँ पर बाइंग कर रहे हो तो पहला टारगेट आपका पच्चीस परसेंट रहने वाला है, जो कि अपना छब्बीस सौ का टारगेट। Then आपका दूसरा टारगेट इसमें रहने वाला है तीन हज़ार का। मैं बोलूँगा तीन हज़ार पे एग्जिट ले लेना बिना कुछ सोचे, और ये आपका फिफ्टी परसेंट बन जाता है जिस लेवल पर अभी है। अगर हम थोड़ा सा नीचे चले जाएं, जैसे कि मान लीजिए आपका और नीचे जाता है, तो अगर आपकी अट्ठाईस सौ, अठारह सौ पचास पे होती है तो फिर आप देख सकते हैं सत्तर परसेंट रिटर्न एंड काफ़ी बढ़िया है। अगर ये आपको एक साल में भी मिलता है, दो साल में भी मिलता है, तो भी ये रिटर्न बहुत ही शानदार है। एंड सेम इसी कैटेगरी का एक और स्टॉक है जो मुझे लगता है इनमें से आप या तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रुपये डाल दो या फिर पूरा भी एक में डाल सकते हो। मैं बोलूँगा दो में डालो, कभी कोई स्टॉक भाग जाता है, कभी कोई भाग जाता है, तो इस तरीके से आपको फ़ायदा होगा काफ़ी। तो ये हमारा दूसरा स्टॉक है H D F C A M C. So अगर आप इस स्टॉक को नोटिस करोगे तो इस स्टॉक ने भी थर्टी एट हंड्रेड का हाई बनाया है एंड अभी स्टॉक अठारह सौ पे चल रहा है, ठीक है। तो समझ जाओ कि कितना बड़ा डिस्काउंट है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट ये ड्रॉप हो चुका है अपने हाई से। तो अब जब भी ये ऊपर जाएगा तो इसका जो टारगेट आपका पहल मतलब बड़ा टारगेट है वो हज़ार, सॉरी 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 वो हंड्रेड परसेंट का रहेगा, क्योंकि अठारह सौ दूनी छत्तीस सौ और ये अड़तीस सौ से घूमा है। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ यहाँ पर बाइंग कर ले, करने के लिए, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे, ये एक रेंज थी, ये वीकली चार्ट है। यहाँ पर आप नोटिस करोगे, यहाँ पर आप नोटिस करोगे जहाँ से स्टॉक चालू हुआ था एंड ये, ये हमारे चार पॉइंट है। अगर मैं पहले बोलता आपको बाइंग करने के लिए तो हमारे ये पॉइंट होते हैं जहाँ से आप देख सकते हो मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है दो बार, वो आपकी पहली बाइंग रहती, बट अभी मार्केट ऑलरेडी नीचे है तो मैं अब जो बाइंग का राय दे रहा हूँ वो दे रहा हूँ इस पॉइंट पे। आप यहाँ पर जो कि ये स्टॉक लगभग लगभग अगर आप नोटिस करोगे तो कहाँ से घूम के आया ये छब सोलह सौ से भी अठारह सौ पे, यानी दो सौ पॉइंट तो ऑलरेडी अप है। अच्छा स्टॉक है, अच्छे प्राइस पे ऑलरेडी अवेलेबल है। इसके टारगेट की बात करें तो अगेन आपका पहला टारगेट बाईस सौ रहेगा। अभी आप अठारह सौ पे अगर बाई करते हो तो बाईस सौ यानी कि चार सौ रुपये काफ़ी अच्छा है, चार सौ रुपये का टारगेट शॉर्ट टर्म के लिए। और अगर और थोड़ा रुकते हो तो आपके लिए नेक्स्ट टारगेट है सत्ताईस सौ से अट्ठाईस सौ।
मुझे लगता है कि ये स्टॉक आपके पास होना चाहिए एंड जब भी तेज़ी आएगी इन दो स्टॉक्स के अंदर तो ये बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, विद इन आई थिंक महीने के अंदर आपको आपके टारगेट्स अचीव करवा देंगे। तो आई होप आप लोग को वीडियो समझ में आई होगी, आपको Nifty 50 के लेवल समझ में आए होंगे, आपको ये दोनों H D F C A M C and CAMS समझ में आया होगा। हाँ, एक और चीज़ बोलूँगा, CAMS and H D F C, sorry sorry CAMS and H D F C A M C, इनके आप एक बार आ, ये और देख लेना कि प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं, इनका रेवेन्यू कैसा आ रहा है, क्या ये ग्रोइंग है या नहीं है, या कहीं सस-, एक जगह रुक चुका है, तो वो चीज़ ज़रूर देख लेना। प्लस ये भी देखना कि भैया एफ आई I D I की होल्डिंग्स में क्या डिफरेंस आया है लास्ट 2-3 महीने में, क्या उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है या फिर कम किया है। अगर बढ़ाया है तो फिर फॉर श्योर आप इसमें जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इस बात का ध्यान रखिए। सो प्लीज़ वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब और टेलीग्राम को ज्वाइन करो बिकॉज उसमें तो आपका ही फ़ायदा है। प्लस कमेंट सेक्शन में अगर आप किसी और स्टॉक के बारे में जानना चाहते हो तो मुझे बताइए, मैं उसके बारे में आपको शॉर्ट वीडियो बना के दूंगा ताकि आपको लेवल्स क्लियर हो जाए कि कहाँ पर आपको बाइंग करनी है या कहाँ पर आपको एग्जिट लेना है, बिकॉज एग्जिट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना एंट्री इंपॉर्टेंट है। So thank you so much, मिलते हैं कल।